Hello friends, welcome to another video. Friends, आज की वीडियो में हम Thai BL kiss me again के पार्ट फोर का स्टोरी एक्सप्लेनेशन करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप कुछ भी मिस ना करें। और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना करें। सन और काओ बातें करते करते डिनर कर रहे होते हैं। तभी वहाँ पे पीत आकर काओ के बगल में बैठ जाता है। सन कहता है, मुझे नहीं पता था कि तुम भी यहाँ पे खाना चाहते हो, वरना मैं तुम्हें भी इनवाइट करता। पीत कहता है, मैं आपको परेशान तो नहीं करना चाहता हूँ, पर मुझे वेटर ने कहा है कि बाकी टेबल्स अवेलेबल नहीं है, इसीलिए मैं यहाँ पे बैठ रहा हूँ। काओ खाली टेबल्स देखकर कहता है, क्या ये सच में अवेलेबल नहीं है? पीत कहता है, शायद ये रिजर्व्ड है। काओ कहता है, वहाँ पे रिजर्व्ड का साइन तो नहीं है? पीत कहता है, तुम ज़्यादा सवाल मत करो और चुपचाप खाना खाओ। पीत काओ की चॉपस्टिक से खाने लगता है। खाने के बाद काओ सन से पूछता है कि मैंने जो पिक्चर्स क्लिक की थी वो आपको कैसी लगी? सन कहता है कि तुमने जो पिक्चर्स क्लिक की थी वो बहुत ही अच्छी है। मैंने जब उन्हें फेसबुक पर अपलोड किया तो मुझे काफ़ी लाइक्स मिले और काफ़ी लोग भी कैफ़े में आने लगे हैं। पीत कहता है कि अगर आपका कैफ़े सच में अच्छा है तो आपको अच्छी फ़ोटोज़ की ज़रूरत ही नहीं है, लोग खुद ही वहाँ पे आएंगे। काओ का चेहरा देखकर पीत कहता है कि मेरे कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि आपका कैफ़े पहले से ही अच्छा है। काओ आपकी कॉफ़ी की बहुत तारीफ़ करता है। सन कहता है, तुम भी मेरे कैफ़े आना ज़रूर, मैं तुम्हें डिस्काउंट दूंगा। पीत मान जाता है और कहता है कि मैं काओ को कहूँगा कि वो मुझे ज़रूर लेके आए। काओ कहता है कि तुम अकेले क्यों नहीं चले जाते? पीत कहता है, तुम ज़्यादा शर्माओ मत, मुझे तुम्हारे साथ ही जाना है। सन काओ को घर छोड़ने की बात कहता है। काओ मना करता है। सन जिद करने लगता है तो पीत कहता है कि मैं काओ को ड्रॉप कर दूंगा क्योंकि काओ का घर मेरे घर के रास्ते में ही है और वैसे भी मैं उसे बराबर ड्रॉप करता रहता हूँ, तो आप चिंता मत कीजिए। सन मान जाता है। काओ का बैग सन की कार में होता है तो सन उसे लाने जाता है। काओ पीत से पूछता है कि क्या तुम मेरे साथ माइंड गेम्स खेल रहे हो? पीत कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम हमेशा मेरे बारे में गलत ही क्यों सोचते हो? पीत ड्राइव कर रहा होता है। काओ पूछता है, तुम मुझे कहाँ ले जा रहे हो, मेरा घर तो पीछे ही रह गया। पीत कहता है कि मुझे पता है। काओ पूछता है कि फिर तुम मुझे कहाँ ले जा रहे हो? पीत कहता है, मैं तुम्हें अपने घर ले जा रहा हूँ। काओ पूछता है, तुम मुझे अपने घर क्यों ले जा रहे हो? पीत कहता है, तुम ज़्यादा सवाल मत पूछो। काओ पीत के घर आकर कहता है, तुम्हें जो भी कहना है जल्दी कहो। पीत कहता है, मुझे तुमसे कुछ नहीं कहना है, पर शायद तुम मुझसे कुछ कहना चाहते हो। काओ कहता है, अगर तुम्हें कुछ कहना नहीं था तो तुम मुझे यहाँ पे लेके क्यों आए हो? काओ जाने लगता है तो पीत उसे रोक लेता है। काओ कहता है, तुम मुझे कंफ्यूज कर रहे हो। पीत कहता है, कंफ्यूज तो मैं हूँ, तुम जब से मिंट के क्लोज हुए हो तुम बदल गए हो। काओ कहता है, मैं बदला नहीं हूँ, बल्कि तुम बार बार मुझ में कमियाँ निकालते रहते हो। काओ कहता है, अगर तुम मिंट को लेकर इतने ही पॉजिटिव हो तो सीधे सीधे बता दो।
पीत कहता है कि मैं उसके लिए पॉजिटिव नहीं हूँ। दोनों में बहस हो जाती है। तो पीत कहता है कि मैं उसके लिए नहीं बल्कि तुम्हारे लिए पॉजिटिव हो रहा हूँ। काओ ये सुनकर चौंक जाता है। तो पीत कहता है, पहले मुझे लगा कि मैं मिंट के लिए पॉजिटिव हो रहा हूँ, पर जब मैंने तुम्हें दूसरे के साथ क्लोज होते देखा फिर भी मुझे वैसा ही फील हुआ जैसा मुझे पहले फील हुआ था। काओ कहता है कि तुम कहना क्या चाहते हो? पीत कहता है, शायद मैं तुम्हें लाइक करता हूँ। ये सुनकर काओ कहता है कि तुम ऐसा मजाक मत करो। पीत कहता है, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। पीत काओ को किस करने लगता है। तो काओ उसे धक्का देकर कहता है कि तुम ये क्या कर रहे हो? पीत कहता है कि पिछली बार जब हमारे लिप्स टच हुए थे तो वो किस नहीं था, किस ये है। ये कहकर पीत काओ को किस करने लगता है। अगली सुबह पीत का अलार्म बजता है तो पीत काओ को जल्दी से उठने को कहता है क्योंकि उनका आज प्रेजेंटेशन है। पीत काओ को अपनी शर्ट देता है। दोनों रेडी होकर बाहर आते हैं। पीत के फादर काओ को देखकर पूछते हैं, तुम्हारा फ्रेंड रात में यहीं पे था? पीत कहता है कि हम पेपर की तैयारी कर रहे थे इसीलिए वो यहीं पे रुक गया। काओ पीत के फादर को ग्रीट करता है। पीत के फादर कहते हैं, पीत ने मुझे बताया है कि तुम काफ़ी इंटेलिजेंट हो, तो तुम पीत की हेल्प करना क्योंकि इसे पढ़ना बिल्कुल पसंद नहीं है। पीत कहता है, हम लेट हो जाएंगे। दोनों बाय बोलकर चले जाते हैं। प्रेजेंटेशन के बाद थडा पीत और काओ से पूछता है कि तुम दोनों साथ में कैसे आ गए आज? दोनों कहते हैं कि हम बाहर मिले थे। थडा पूछता है, इसका मतलब तुम दोनों के बीच अब सब ठीक है? दोनों हाँ कहते हैं। पीत काओ को उसके घर ड्रॉप कर देता है। काओ जाने वाला होता है तो पीत उसे रोककर कल रात के लिए सॉरी कहता है और कहता है कि कल मैं कुछ ज़्यादा ही जेलस हो गया था, इसीलिए मेरा दिमाग ख़राब हो गया था। मुझे अभी भी नहीं पता है कि मुझे हम दोनों के मैटर का क्या करना चाहिए, मैं बहुत कंफ्यूज हूँ। काओ कहता है कि मैं तुम्हारी बात समझ रहा हूँ, तो अभी के लिए हम सिर्फ फ्रेंड्स ही ठीक हैं। पीत पूछता है, क्या तुम्हें इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है? काओ मना करता है और कहता है कि तुम जब रेडी होगे तो हम इस बारे में तब बात करेंगे। काओ बाय बोलकर चला जाता है। सन के लिए किसी लड़की ने रेन को ड्रिंक दिया होता है तो रेन सन से पूछता है, आपको इतने सारे लोग पसंद करते हैं तो आप अभी तक सिंगल क्यों हैं? सन कहता है, जब सही वक्त होगा तो मुझे भी कोई ना कोई मिल ही जाएगा। सन रेन को कहता है, मुझे कुछ काम है तो तब तक कैफ़े का ध्यान तुम रखो। रेन पूछता है, आप जा कहाँ रहे हैं? सन कहता है, मुझे काओ के कॉलेज के पास कुछ काम है तो मैं वहाँ से आते वक्त उसे पिक करूँगा अपनी नई रेसिपी ट्राई करने के लिए। रेन पूछता है, आपको सच में काम है या फिर आप काओ को पिक करने ही जा रहे हैं? रेन पूछता है, क्या ये भी आपके सिंगल होने का कारण है? सन कहता है, मुझे सच में कुछ काम है। सन चला जाता है। मिंट पीत को कॉल करके उसे शाम में मिलने को कहती है। पीत मान जाता है। काओ पीत से पूछता है, क्या तुम अभी भी मिंट के साथ हो? पीत हाँ कहता है और कहता है, मैंने ही उसे अपने पास आने को कहा था और अगर मैं उसे अचानक से छोड़ दूंगा तो मैं बुरा बन जाऊंगा। काओ कहता है, तुम पहले से ही बुरे हो। पीत पूछता है, क्या तुम अपसेट हो? काओ कहता है कि फिर क्या मैं खुश रहूं? पीत कहता है, तुमने तो कहा था कि तुम समझ रहे हो बात को। काओ कहता है कि मैं हमारे बीच का स्टेटस समझता हूँ, ना कि मिंट और तुम्हारे बीच का। तुम्हें कोई ना कोई डिसीजन तो लेना ही होगा। तभी थडा के साथ सन आता है। सन काओ से कहता है, मैं यहाँ किसी काम से आया था तो मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी नई कॉफ़ी की रेसिपी ट्राई करो। रेन भी वहाँ पे है तो क्या तुम चलोगे?
काओ हाँ कह देता है। काओ सन के साथ जाने वाला होता है पर पीत उसे रोक कर कहता है, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। काओ पीत के साथ साइड में आ जाता है। काओ पीत से पूछता है, तुम ये क्या कर रहे हो? पीत कहता है, यही मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ, तुम्हें पता है कि मुझे तुम्हारा और सन का क्लोज होना पसंद नहीं है। काओ पूछता है, मैं उनके क्लोज क्यों नहीं रह सकता, मैं उन्हें तुमसे पहले से जानता हूँ। पीत कहता है कि ये तो और भी बुरी बात है, कहीं तुम ये जानबूझकर तो नहीं कर रहे हो? काओ कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, मैं वही कर रहा हूँ जो मुझे सही लग रहा है, और वैसे भी तुम खुद भी किसी चीज़ के बारे में क्लियर नहीं हो। काओ कहता है, मैं दूसरे लोगों से मिलना बंद कर दूंगा जब हमारे बीच का स्टेटस क्लियर हो जाएगा। काओ ये सब कह के चला जाता है। काओ सन के साथ उसके कैफ़े आ जाता है। काओ को खोया देख सन उससे पूछता है कि क्या कॉफ़ी अच्छी नहीं है? काओ कहता है कि कॉफ़ी अच्छी है, मैं बस कुछ सोच रहा था। सन पूछता है, क्या तुम्हारा पीत से झगड़ा हुआ है? काओ मना करके पूछता है, आपको ऐसा क्यों लगता है? सन कहता है कि हमारे यहाँ आने से पहले पीत ने साइड में जाके तुमसे कुछ बात की थी और मुझे लगता है कि पीत को मैं पसंद नहीं हूँ। काओ कहता है कि पीत बस थोड़ा अनफ्रेंडली है और जो मन में आए वो बोल देता है, इसीलिए उसकी दूसरों से ज़्यादा बनती नहीं है, आप इस बारे में ज़्यादा मत सोचिए। रेन मॉर्क के साथ कैफ़े में आता है। सन कहता है, तुमने तो कहा था कि तुम अकेले आ रहे हो। रेन कहता है, मॉर्क मुझे रास्ते में मिला है। मॉर्क कहता है, मैं भी यहाँ पे आना नहीं चाहता था, रेन मुझे लेके आया है। सन कहता है, अगर ऐसा है तो तुम अभी भी यहाँ से जा सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मॉर्क को गुस्सा होता देख रेन कहता है कि मॉर्क को मैं कहीं और लेके जा रहा हूँ। मॉर्क कहता है, तुमने बिल्कुल सही फैसला लिया है, वैसे भी ये ओल्ड मैन मुझे कुछ ज़्यादा ही गुस्सा दिलाता रहता है। रेन और मॉर्क चले जाते हैं। पीत काओ को कॉल करता है पर काओ कॉल रिसीव नहीं करता है तो पीत उसे मैसेजेस भेजने लगता है। मिंट पीत को बिजी देखकर पूछती है, क्या कोई प्रॉब्लम है? पीत मना करता है। मिंट कहती है कि तुम जब से यहाँ पे आए हो इरिटेटेड लग रहे हो, अगर कोई बात है तो तुम मुझे बता सकते हो। पीत कहता है कि मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। सन काओ को उसके घर ड्रॉप करने जा रहा होता है। काओ सन से पूछता है, आप जब भी मॉर्क को देखते हैं उसे झगड़ने क्यों लगते हैं? सन कहता है, मॉर्क हमेशा मुझे इरिटेट करता है और मुझे नहीं पसंद है कि रेन मॉर्क के साथ घूमे। काओ कहता है कि आप कुछ ज़्यादा ही चिंता कर रहे हैं, मॉर्क भले ही बुरा लगता है पर वो बहुत सिंसियर और अपने फ्रेंड्स को प्यार करता है। सन कहता है, तुम बिल्कुल रेन की तरह बोल रहे हो, कहीं ये सब उसने ही तो तुम्हें नहीं कहा है? काओ कहता है, ऐसा कुछ नहीं है, मुझे लगता है कि मॉर्क रेन के साथ बार बार कैफ़े इसीलिए आता है क्योंकि वो आपसे मिलना चाहता है। सन कहता है, अब तुम बस भी करो, मैं तुमसे मॉर्क की बात करने के लिए तुम्हें ड्रॉप नहीं कर रहा हूँ। काओ पूछता है, फिर आप मुझसे क्या कहना चाहते हैं? सन कहता है कि मैं हमारे बारे में बात करना चाहता हूँ। काओ का घर आ जाता है तो काओ सन की बात सुनकर तुरंत से टॉपिक चेंज करके सन को thanks कह के चला जाता है। काओ जब अपने रूम में होता है तो वहाँ पे उसे पहले से पीत इंतज़ार करता दिखता है। काओ पूछता है, तुम मेरे रूम में कैसे आ गए? पीत कहता है, मैंने तुम्हारी माँ से कहा कि हमें कुछ पेपर करना है साथ में, तो उन्होंने मुझे यहाँ पे रुकने को कहा है। पीत कहता है, तुम मेरे कॉल और मैसेजेस का जवाब क्यों नहीं दे रहे थे, आखिर बात क्या है?
काव कहता है, मैं सन के साथ था और वैसे भी तुम भी तो मिंट के साथ गए थे ना। पीत कहता है, मैंने मिंट से रिश्ता ख़त्म कर दिया है। काव कहता है कि तुम ऐसा कर ही नहीं सकते। पीत कहता है, मैंने ऐसा कर दिया है। अब स्टोरी पास्ट में आती है। पीत मिंट से कहता है कि हमें एक दूसरे से मिलना बंद कर देना चाहिए। मिंट पूछती है, क्या तुम फिर से मुझसे ब्रेकअप कर रहे हो? पीत कहता है, अब मुझे पता है कि मेरा दिल क्या चाहता है और मैं तुम्हें लाइक नहीं करता हूँ। पीत मिंट को सॉरी कहकर चला जाता है। अब स्टोरी प्रेजेंट में आती है। पीत ये सब काव को कहता है। काव कहता है, अगर मिंट फिर से पिछली बार की तरह वापस आ गई तो तुम क्या करोगे? पीत कहता है, इस बार मुझे पता है कि मैं किसे लाइक करता हूँ, इसीलिए वो कुछ भी कर ले, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पीत काव से कहता है, अब तुम क्या करना चाहते हो? काव को चुप देखकर पीत कहता है, तुमने जो भी कहा था मैंने वो सब कर दिया है, अब बस मुझे तुम्हारे जवाब का इंतज़ार है। ये कहकर पीत काव को किस करता है तो काव उसे हटाकर कहता है, मुझे तुम पर भरोसा नहीं है। पीत पूछता है, मैं तुम्हारा भरोसा पाने के लिए क्या कर सकता हूँ? काव कहता है कि मुझे नहीं पता, पर तुमने कई बार मेरा दिल दुखाया है। अगर तुम सच में मुझे डेट करना चाहते हो तो तुम्हें यह साबित करना होगा कि तुम सिंसियर हो। पीत कहता है, मैं तुम्हें ज़रूर साबित करूँगा। सन काव के बारे में सोच रहा होता है। सन को खोया देख रेन पूछता है कि आप सुबह सुबह खोए हुए हो, अगर आप चाहो तो आप आराम कर सकते हो, मैं कैफ़े संभाल लूँगा। सन कहता है, मैं ठीक हूँ। पीत और काव पढ़ रहे होते हैं। काव पीत को पीपीटी बनाने को कहता है तो पीत कहता है, मैंने ये पहले ही बना लिया है। ये देखकर काव पूछता है, क्या तुम सच में पीत हो ना? पीत हाँ कह के कहता है, हमें अपनी अच्छी क्वालिटीज़ हर वक्त नहीं दिखानी चाहिए, बल्कि सिर्फ किसी खास वक्त पे ही दिखानी चाहिए। काव कहता है, पर इससे मैं तुम्हें एक्स्ट्रा पॉइंट बिल्कुल नहीं दूंगा। पीत कहता है, मैंने ये सब एक्स्ट्रा पॉइंट के लिए नहीं किया है, बल्कि मैंने ये सब तुम्हारी खुशी के लिए किया है। दोनों मस्ती मजाक करने लगते हैं। तभी पीत के फादर दोनों के लिए फ्रूट्स लेके आते हैं। काव उन्हें thanks कहता है। पीत के फादर कहते हैं, तुम्हें thanks कहने की ज़रूरत नहीं है। पीत अचानक से ही दिल लगाकर पढ़ाई करने लगा है, ये ज़रूर इसीलिए हुआ है क्योंकि उसका तुम्हारे जैसा दोस्त है। पीत अपने फादर को जाने को कहता है तो उसके फादर उन्हें पढ़ने को कह के चले जाते हैं। दोनों मस्ती मजाक करके पढ़ने लगते हैं। काव पीत के लिए नूडल्स बनाता है। पीत एक बाइट खा के अपने काम में लग जाता है तो काव पूछता है, तुम इतना थोड़ा क्यों खा रहे हो? पीत अपना काम ख़त्म करके कहता है, मेरा पूरा प्रेजेंटेशन कंप्लीट हो गया है अब। पीत मस्ती मजाक करने लगता है। पीत काव से पूछता है, क्या तुम इसके बाद बिज़ी हो? काव कहता है, मैं बिज़ी तो नहीं हूँ, पर तुम ये सब क्यों पूछ रहे हो? पीत कहता है, मैं प्रेजेंटेशन कंप्लीट होने का सेलिब्रेशन तुम्हारे साथ करना चाहता हूँ। पीत काव को सन के कैफ़े लेके आता है तो काव पीत से पूछता है कि तुम मुझे यहाँ पे क्यों लेके आए हो, कहीं तुम कुछ प्लान तो नहीं कर रहे हो? पीत कहता है, मैं बस कॉफ़ी पीना चाहता हूँ और सन ने मुझे पिछली बार कहा था कि वो मुझे डिस्काउंट देंगे। काव पूछता है कि क्या सच में यही बात है? पीत हाँ कहता है। काव कहता है, मैं तुम पर यकीन कर रहा हूँ, तो तुम सन से अच्छे से बात करना, मैं नहीं चाहता कि उन्हें लगे कि तुम उन्हें नापसंद करते हो।
पीत कहता है, मैं उन्हें सच में नापसंद करता हूँ, क्योंकि वो बार बार तुम्हारे क्लोज आते रहते हैं। काओ कहता है कि मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। पीत कहता है, अगर मैं तुम्हारी बात मानूंगा तो क्या तुम मुझे डेट करने के लिए मान जाओगे? काओ कहता है कि दोनों अलग बात है तो तुम मजाक करना बंद करो। पीत कहता है, मैं तो मजाक कर ही नहीं रहा हूँ। दोनों अंदर आ जाते हैं। सन दोनों को कॉफ़ी देता है। दोनों उसे थैंक्स कहते हैं। पीत कॉफ़ी की तारीफ़ करता है, सन उसे थैंक्स कहता है। काओ ये देखकर कहता है, तुम चाहो तो अच्छी बातें भी कर सकते हो, मुझे नहीं पता था। पीत कहता है, मैंने तो बस सच कहा है। दोनों मस्ती मजाक करने लगते हैं। सन उन्हें दुखी मन से देख रहा होता है। मॉर्क बाहर से ये सब देख लेता है। पीत और काओ जब कैफ़े से बाहर जा रहे होते हैं तभी जून पीत को कॉल करके बताता है कि वो सीनियर्स फिर से उसके पीछे पड़े हुए हैं। पीत कहता है, मैं काओ के साथ अभी आता हूँ। दोनों मैटर ख़त्म करके घर जा रहे होते हैं। पीत हंसते हुए कहता है कि जून हमेशा अपने बोलने के तरीके के कारण मुसीबत में फंस जाता है। काओ कहता है कि अच्छा हुआ कि सीनियर्स पीछे हट गए, वरना जून की हालत और भी ज़्यादा ख़राब हो जाती। दोनों मस्ती मजाक करने लगते हैं। काओ का घर आ जाता है तो काओ पीत को थैंक्स कह के कहता है कि मुझे आज बहुत मज़ा आया, बस जून के मैटर को हटाकर। पीत कहता है, मुझे भी आज बहुत मज़ा आया। दोनों बाय बोल कर अपने अपने घर चले जाते हैं और यहीं पे ये पार्ट ख़त्म हो जाता है। So friends, that's it for this video. I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करें। So friends, thanks for watching this video. Bye bye and take care of your health.